Hello friends, welcome to BinaryTube Prayagraj के यूट्यूब चैनल पे मैं रोहित आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं O Level का I T tools की क्लास ले रहा था। लेक्चर लेक्चर eleven में इससे पहले हम लोगों ने <clears throat> system software के बारे में पढ़ा था। सिस्टम सॉफ्टवेयर है क्या, कितने प्रकार के होते हैं, उन सब चीज़ों पर चर्चा की थी। आज हम लोग क्या पढ़ लेंगे, सिस्टम सॉफ्टवेयर में एक का एक एग्जाम्पल है, या सिस्टम सॉफ्टवेयर में एक सॉफ्टवेयर बहुत आता है जो बहुत इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है, जिसका नाम है Operating System. तो हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, Operating System के बारे में पढ़ेंगे। ठीक, आप सभी लोग जानते हैं कि कोई किसी भी सिस्टम में एक ओ एस ज़रूर पाया जाता है। ठीक, हम लोगों ने पढ़ा था और ओ एस कितने प्रकार के होते हैं, इसमें भी आगे पढ़ेंगे, डीप में पढ़ेंगे। ओ एस के क्या फंक्शंस है वो पढ़ेंगे, ओ एस क्या कार्य करता है वो पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आप पहले देख रहे होंगे, ये पहली लाइन लिखे, O S is a system software. यानी ओ एस के बारे में अगर आपसे पूछा जाए what is O S, तो आप क्या बताएंगे, ओ एस एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो करता क्या है, that manage computer hardware. यानी आपको आपके सिस्टम जितने भी हार्डवेयर लगे हुए हैं, प्रिंटर है, मॉनिटर है, कीबोर्ड है, माउस है, उसकी मैनेजमेंट करता है। यानी उसको उसको कोई भी इंस्ट्रक्शन देना है तो आप डायरेक्ट नहीं दे सकते, क्योंकि जो सिस्टम है वो केवल जीरो एंड वन की भाषा जानता है, मशीन लेवल लैंग्वेज भाषा जानता है। और हम लोग इंस्ट्रक्शन देते हैं कि माउस के थ्रू, कीबोर्ड के थ्रू, तो उसको वहाँ तक उसकी बात पहुँचाने के लिए हम लोग Operating System का यूज करते हैं। यानी ये एज ए मीडिएटर काम करता है कौन, हमारा ओ एस। बिना ओ एस के आप सिस्टम रन नहीं कर सकते। तो वही लिखा है, ओ एस एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है that manage computer hardware, जो क्या करता है, computer हार्डवेयर को मैनेज करता है। दूसरा पॉइंट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, it control entire set of system resource. यानी जितने भी सिस्टम में रिसोर्स होते हैं, एरर मैनेजमेंट हो गया, प्रोसेस मैनेजमेंट हो गया, और भी जितने हार्डवेयर प्लग प्लग किए जाते हैं, उन सारे रिसोर्स को रिसोर्सेज क्या करता है, ये हमारा सिस्टम मैनेज करता है। एग्जाम्पल के तौर पे दो एक ही सिस्टम पे दो अकाउंट होते हैं। हम जब आएंगे अपनी अपना I D password डाल के खोलेंगे, तुम जब मतलब आप यानी आपके नाम पे अकाउंट बना है तो आप आएंगे उसी सिस्टम पे अपना I D password डाल खोलेंगे। यानी एक ही सिस्टम पे दो लोग काम करें, दोनों की फाइल अलग अलग है, ना मैं उसकी फाइल से देख सकता हूँ आपकी, ना आप मेरी फाइल देख सकते हैं। तो ये जो मतलब रिसोर्सेस है, इनको जो मैनेज करने का काम कौन कर रहा है, हमारा Operating System कर रहा है। एक तरह जितनी भी एक्टिविटी परफॉर्म होती है सिस्टम पे, उन सब का मैनेजमेंट का काम कौन करता है, हमारा ओ एस करता है। ओ एस एज ए गवर्नमेंट काम करती है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में। It provide interface between user and machine. पहली बात बता दिया था, बिना ओ एस के आप मशीन से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे या मशीन को इंस्ट्रक्शन नहीं दे पाएंगे। O S as a mediator काम करता है, जो क्या करता है, कम्युनिकेशन कराता है हमारे और उस हार्डवेयर, उस डब्बे के बीच में। ठीक, it allow to effectively use of every part of computer. आपके आपको सिस्टम के किसी भी पार्ट का यूज करना है तो आप बिना ओ एस के यूज नहीं कर सकते। तो वही लिखा है, it allow to effective effectively use of entire part of computer system.
कंप्यूटर सिस्टम के किसी भी पार्ट को अगर आपको यूज करना है या उससे काम लेना है या उसको इंस्ट्रक्शन देना है तो आपको ओएस का सहारा लेना ही पड़ेगा, क्योंकि ओएस ही क्या करता है, आपकी बात या आपके इंस्ट्रक्शन को उस सिस्टम के हार्डवेयर तक पहुंचाने का कार्य करता है। ठीक, तो ये हो गया हमारे ओएस की इंट्रोडक्शन। अब अगला समझें कैसे ये काम करता है, कैसे, तो ये हमने एक डायग्राम बनाया हुआ है, यह डायग्राम आप जरूर बना लीजिएगा अपने कॉपी में जरूर। और O लेवल के एटीट्यूड हमेशा आता है, what is O S, function of O S, क्यों यूज करते हैं ओएस को, ये जरूर पूछा जाता है। पाँच नंबर में आता बहुत सरल होता है, एक बार आप समझ गए तो आसानी से इसको कर सकते हैं। तो आप देख रहे होंगे सबसे लोवेस्ट, मैंने इससे पहले बताया था फिर बता रहा हूँ, हार्डवेयर क्या होता है, सबसे लोवेस्ट लेयर होता है किसी भी सिस्टम का। पहले हार्डवेयर होता है, फिर उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, ओएस को उसके ऊपर इंस्टॉल करते हैं। फिर उसके ऊपर कौन होता है, सिस्टम और फिर कोई प्रोग्राम होता है, नोटपैड हो गया, वर्डपैड हो गया, ठीक, प्रोग्राम हो गए। अब प्रोग्राम चलाता कौन है, यूजर हो गया, यूजर वन, यूजर टू, एक एक सिस्टम में कई सारे यूजर हो सकते हैं, तो वही लिखा है user one, user two, user three, user N. Number of user क्या करते हैं, अप्लिक सिस्टम या एप्लीकेशन प्रोग्राम का यूज करते हैं, उस प्रोग्राम के माध्यम से हार्डवेयर का यूज करते हैं। हार्डवेयर को यूज करने के लिए ओएस की जरूरत या ओएस का सहारा लेते हैं। यानी बिना ओएस के आप यहाँ देख रहे होंगे, बिना ओएस के आप हार्डवेयर से कम्युनिकेट नहीं कर सकते। ठीक, तो यानी ओएस जरूरी है। ओएस ही क्या एक मीडिएटर का काम करता है। तो वही बता रहा है यहाँ पे कि हार्डवेयर और यूजर के बीच में जो इंटरफेस कराता है, हार्डवेयर और यूजर के बीच जो इंटरफेस कराने का काम कौन हमारा ओएस कर रहा है। ठीक, और क्या कर रहा है, जितने भी अदर प्रोग्राम है उसको बेस प्रोवाइड कर रहा है। अदर प्रोग्राम भी हार्डवेयर से तभी कम्युनिकेट कर पाएंगे जब कोई ना कोई ओएस बीच में होगा या ओएस एक्ट करेगा बीच में। ठीक, तो ये हो गया हमारा एक डायग्राम, इसको आप कॉपी में बना लीजिएगा। इस अगर इसको आप बना देते हैं और इसी को समझा देते हैं तो आपका पाँच नंबर पक्का। फिर यहाँ पे मैंने लिखा है नीड ऑफ ओएस। फिर अगर सोने पर सुहागा कह लो या अच्छा करने की कोशिश कर लो, ओएस क्या है तो ये लिख दिया, ये बना दिया और थोड़ा सा ये नोट कर लिया, तो आपका क्या होता है कि बेस्ट, यानी जो होता है ना बेस्ट राइटिंग या बेस्ट किसी भी क्वेश्चन का जो आंसर होता है वो बेस्ट इसी तरह होता है। इंट्रोडक्शन दिया, डायग्राम बनाया, डायग्राम को समझा दिया। ठीक, तो यहाँ पे क्या है, नीड ऑफ ओएस। ओएस की जरूरत क्यों पड़ती, तो ओएस की जरूरत इसलिए पड़ती, O S as a as a as a platform for application program. O S क्या करता है, किसी भी एप्लीकेशन प्रोग्राम को प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ओएस के ऊपर क्या है, सिस्टम एप्लीकेशन प्रोग्राम। बिना ओएस के आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को यूज नहीं कर सकते। तो यहीं पे बता रहा है ओएस क्या करता है, प्लेटफॉर्म बेस प्रोवाइड करता है किसी एप्लीकेशन प्रोग्राम को। Application program notepad, WordPad, Photoshop, ये सारी चीजें होंगी। और क्या करता है, it manage input and output device. जितने भी input output device, keyboard, mouse, monitor, इन सब डिवाइसों को आपस में कोऑर्डिनेट करने का काम कौन करता है, हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। ठीक, कंट्रोल पी दाबते हो तो कंट्रोल पी इंस्ट्रक्शन कहाँ जाता है, आपके प्रिंटर के पास जाता है। तो कैसे जाता है वो? ओ एस के माध्यम से जाता है। ओ एस उस उस कंट्रोल पी के इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है और उसको कहाँ भेजता है? प्रिंटर के पास भेजता है बस के माध्यम से। यानी जितने भी इनपुट आउटपुट डिवाइस होते हैं उनको मैनेजमेंट का काम भी कौन करता है? हमारा Operating System करता है। मल्टीटास्किंग, एक साथ कई सारे एक एक साथ कई सारे टास्क परफॉर्म कर सकते हैं एक सिस्टम पे। आप देखते हैं नोटपैड भी चला रहे हैं, डाउनलोडिंग भी कर रहे हैं, इंटरनेट भी चला रहे हैं, गाना भी बज रहा है, तो सब प्रोग्राम चल रहे हैं। तो हर प्रोग्राम को मैनेज करना, हर प्रोग्राम कितनी मेमोरी देना है, जब प्रोग्राम बंद करते हैं तो मेमोरी कितनी वापस ले लेना है। यानी कहने का मतलब है जितने भी हम लोग मल्टीपल काम करते हैं एक सिस्टम में, हर काम को क्या क्या प्रोवाइड करना है, कब बंद करने पे सिस्टम मेमोरी वापस ले लेना है, एग्जीक्यूशन बंद कर देना है। यानी मल्टीटास्किंग जो हम लोग करते हैं, एक साथ कई सारे काम जो करते हैं, वो भी हम ओ एस के माध्यम से ही कर पाते हैं। बिना ओ एस के आप बिना ओ एस के आप ये सारे काम नहीं कर सकते। कंसिस्टेंट यूजर इंटरफेस, और क्या कर सकते हैं, लगातार यूजर और मशीन के बीच में जो इंटरफेस होता है, जो बातचीत होती है, जो कार्य होता है मशीन और यूजर के बीच में, वो सारा काम ओ एस के माध्यम से हो, हो सक होता है। तो आप इसके बारे में इतना पॉइंट लिख देंगे तो इनफ है कि क्यों हम, या पूछ सकता है why need of O S, तो आप इतना चीज़ लिख देंगे, इतना इनफ है। और एक डायग्राम बना देंगे और छोटा सा इंट्रोडक्शन लिख देंगे। तो आपका ये पाँच नंबर अगर पूछा जाता है ओ एस के बारे में बताइए, तो आप इतना बता देंगे तो इनफ है। अगले वाले अगले वाले जब हम लोग लेक्चर पे आएंगे तो हम लोग क्या पढ़ेंगे, फंक्शन ऑफ ओ एस, O S के क्या क्या कार्य हैं। ये तो नीड था, आवश्यकता क्यों है। अगले में function of O S, types types of O S के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगले वाले को अगले वाले जब अगले वाले लेक्चर में आएंगे तो हम लोग फंक्शन ऑफ ओ एस और क्या टाइप्स ऑफ ओ एस के बारे में बात करेंगे। ठीक, आपको कोई भी जानकारी चाहिए होगी तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे कमेंट कर सकते हैं, सॉरी व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज करके पूछ सकते हैं सर ये नहीं आ रहा। नोट संबंधी किसी बात को पूछना है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे चैट मैसेज कर सकते हैं, नहीं तो हमारे YouTube channel BinaryTube Prayagraj को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट का नाम बाइनरी ट्यूब डॉट इन है, वहाँ पे जाके आप किसी भी कोर्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए thank you so much. Next वाले क्लास में हम लोग ओ एस को आगे कंटिन्यू करेंगे।